हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical Rajpal official में। तो दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि यदि आप अपने Aadhar Card का pdf डाउनलोड किए हैं या किसी दूसरे का ही Aadhar Card का pdf डाउनलोड किए हैं और दोस्तों जब आप उस pdf को ओपन करते हैं तो आपसे वहाँ पर पासवर्ड मांगा जाता है और आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इस pdf का पासवर्ड क्या है। तो दोस्तों मैं उसी pdf को अनलॉक करने के लिए इस video में बताने वाला हूं। तो दोस्तों video शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो video के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उसे दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले हर एक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिले। तो चलिए फ्रेंड, video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आप सभी को Aadhar Card को अनलॉक करके दिखाऊंगा। तो जैसे कि दोस्तों मैं अपने Aadhar Card को यहाँ पर डाउनलोड किया हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं अपने Aadhar Card के pdf को ओपन करके आप सभी को दिखा रहा हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपने Aadhar Card का pdf को डाउनलोड किया हूँ, तो इसको यहाँ पर ओपन करूँगा क्लिक करके। ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पासवर्ड रिक्वायर्ड का ऑप्शन आ गया। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर यह बोल रहा है पासवर्ड डालने के लिए। तो दोस्तों आप किसी का भी Aadhar Card डाउनलोड किए हैं या अपने ही, तो उस Aadhar Card में आपका जो नाम है उस, उस नाम का पहला फोर लेटर कैपिटल में आपको यहाँ पर टाइप करना है। जैसे कि फ्रेंड्स मैं अपना नाम का पहला फोर लेटर को टाइप कर रहा हूँ। टाइप करने के बाद दोस्तों आपके डेट ऑफ बर्थ के जो ईयर है उसको यहाँ पर टाइप करना है। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका Aadhar Card जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स देखिए मेरा Aadhar Card ओपन हो गया है। तो I hope कि दोस्तों ये video आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले video में।